Hello everyone, welcome to our channel. आज का जो हमारा लेक्चर का टॉपिक है वो है अपराधी व्यवहार का वर्गीकरण, जिसमें हम अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने अपराध के कितने प्रकार बताए हैं उनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। तो फर्स्टली देखते हैं लोम्ब्रोसो ने कितने प्रकार बताए हैं अपराधी व्यवहार के। तो अकॉर्डिंग टू लोम्ब्रोसो, जिन्होंने बताया कि अपराधी जन्मजात होते हैं, मतलब उसके अंदर कुछ ऐसी शारीरिक मानसिक विशेषताएं होती हैं जिनकी वजह से वो अपराधी बनता है और ये चीज़ें जन्म से ही होती हैं, बाद में नहीं आती। तो उन्होंने चार प्रकार के अपराधी बताए। एक बताया जन्मजात, दूसरा पागल, तीसरा आवेगयुक्त और चौथा होता है आकस्मिक। आकस्मिक अपराधी क्या होता है थोड़ा सा इसको भी समझिएगा। आकस्मिक अपराधी वो होता है जिसकी आदत नहीं है, लेकिन अचानक से कुछ ऐसी परिस्थितियां आ गई, कुछ ऐसे अवसर आ गए तो उसको अपराध करना पड़ गया, तो वो कहलाता है आकस्मिक अपराधी। और जो ये आवेग युक्त होता है इसकी भावनाएं इतनी ज़्यादा हो जाती हैं, मतलब जैसे किसी ने आपके परिवार वाले के बारे में कुछ उल्टा सीधा बोल दिया और आपने अपना गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश करी लेकिन नहीं हुआ और आपने आ, उसके विरुद्ध कोई अपराध कर दिया, उसको सपोज उसको मार दिया बहुत ज़्यादा तेज़ से, उसको चोट आ गई या समथिंग कुछ भी कर दिया। पागल अपराधी जिसका कि मानसिक स्वास्थ्य सही नहीं होता है, और जन्मजात जिसमें कि लोम्ब्रोसो ने बताया था कि जन्म से ही जिसके अंदर कुछ गुण होते हैं जिसके बाद वो आगे चल कर के अपराधी बनता है। हेज ने बताया था कि अपराधी चार प्रकार के, हेज ने भी चार ही बताए, लेकिन इन्होंने बताया कि प्रथम अपराधी, प्रथम अपराधी मतलब जो पहली बार अपराध कर रहा है, चाहे वो बचपन में किया हो या किसी भी एज में, वो पहली बार अपराध कर रहा है। पहले अपराधी नहीं था लेकिन आ, किसी कारणवश वो पहली बार अपराध कर रहा है। आकस्मिक, जैसा कि मैंने अभी समझाया कि अचानक से कोई अवसर आ गया तब वो अपराध कर रहा है, वरना उसकी आदत नहीं है कि वो अपराधी व्यवहार करे। आदतन अपराधी कौन होता है? जो करता ही रहता है अपराध, जिसकी फितरत है अपराध करना। जो गैंग वगैरह होते हैं, जो भी ऐसे होते हैं, इनमें के जो लोग होते हैं इनके अंदर आदतें होती हैं। जैसे एक चोर है, अब वो आदतन है, चोरी करना उसकी आदत बन गई है, तो वो आदतन अपराधी हो गया। पेशेवर मतलब जिसने पेशा ही बना लिया है, जो हत्यारे होते हैं, लुटेरे होते हैं, ये लोग अपना पेशा बना लेते हैं अपराध करना, तो ये पेशेवर अपराधी। तो ये हेज ने चार प्रकार बताए थे। सदरलैंड ने कहा कि ये सारे जो प्रकार हैं ये सही नहीं है। अपराधी जो होता है वो आजकल के टाइम में श्वेत वसन अपराधी होता है। श्वेत वसन अपराधी मतलब कि जिसको समाज में बहुत ज़्यादा सम्मान मिला है, उच्च परिस्थिति मिली है, लेकिन बावजूद इसके वो अपनी परिस्थिति का, अपने पद का दुरुपयोग करता है और अपने ही पद पर रह करके वो कुछ इलीगल काम करता है।
तो इसे इन्होंने कहा था श्वेत वसन अपराधी। ऐसे लोगों के द्वारा अपराध किया जाना जिनको आ, समाज में सफ़ेद पोश माना जाता है, जिनको समाज में माना जाता है कि ये बड़े आदमी ही, सम्मानित आदमी है, वो अपने पद का दुरुपयोग जब करते हैं। सदरलैंड ने आ, अपना इनका एक लेख था व्हाइट कॉलर क्रिमिनलिटी, ये 1940 में ये प्रकाशित हुआ था। फर्स्टली इन्होंने दिया था एक अपना भाषण, ये आया था इनका श्वेत वसन अपराधिता पर उन्नीस सौ उनतालीस में, ठीक है। तो ये जो भाषण था इसी को बाद में ये प्रकाशित हुआ व्हाइट कॉलर क्रिमिनलिटी के नाम से 1940 में, और यहीं से ये चीज़ जो श्वेत वसन अपराध की अवधारणा है ये ली गई। मतलब इसमें ये जो इन्होंने अपना अभिभाषण दिया था इसमें इन्होंने इसके बारे में बताया था कि ऐसे अपराधी वर्तमान समय में होते हैं जो कि अपने पद का दुरुपयोग कर रहे हैं, जिनको समाज सफ़ेद पोश मानता है, जिनको ज़्यादा दंड भी नहीं मिलता। इनकी कुछ और बुक्स हैं जिसमें इन्होंने अपराध के बारे में लिखा है, जैसे क्राइम एंड बिजनेस, ये 1945 में आई थी। इज़ white collar crime, ये भी 1945 में आई थी। और एक white collar crime उन्नीस सौ उनचास में आई थी। तो ये कुछ इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं जहाँ पर इन्होंने श्वेत वसन अपराध से संबंधित अपनी अवधारणा दी है। तो आ, इन्होंने कहा कि श्वेत वसन अपराध उच्च सामाजिक आर्थिक वर्ग के व्यक्ति द्वारा अपने पेशे या धंधे के क्रियाकलापों के दौरान आपराधिक कानून का उल्लंघन है। मतलब जब कोई ऐसा व्यक्ति जिसको समाज में उच्च परिस्थिति प्राप्त है, आ, उसको उसके पास पैसा रुपया भी खूब है, समाज में सम्मान भी खूब मिलता है, लेकिन वो अपने पेशे अपने धंधे के दौरान कुछ ऐसा कार्य करता है जो कि इलीगल है, तो ये श्वेत वसन अपराध कहलाएगा। अब जैसे एक टीचर का एग्जाम्पल ले लो, टीचर के पास पैसा भी है, समाज में सम्मान भी प्राप्त है, उसका काम है बच्चे को सही शिक्षा देना, लेकिन वो ना करते हुए वो किसी से पैसे लेकर के किसी का एडमिशन कर रहा है, किसी को पास करवाने में उसकी हेल्प कर रहा है, परीक्षा में जो इलीगल गतिविधियाँ हैं उन पे वो रोक नहीं लगा रहा, उनको करने दे रहा है, ये सारी चीज़ें श्वेत वसन अपराध के अंतर्गत आएंगी। सिंपली कह लो कि जो भ्रष्टाचार से संबंधित जितनी गतिविधियां हैं वो सब श्वेत वसन अपराध के अंतर्गत आएंगी। मार्शल क्लीनार्ड ने कहा था कि कानून का वो उल्लंघन जो मुख्यतः व्यापारियों, पेशेवर व्यक्तियों एवं राजनीतिज्ञों जैसे समूहों में उनके व्यवसाय के संबंध में पाया जाता है, श्वेत वसन अपराध कहलाता है। मतलब एक ऐसा व्यवहार, कानून का एक ऐसा उल्लंघन जो कि या तो व्यापारी करता है, व्यापारी कैसे करेगा, कालाबाजारी कर रहा है, बहुत ज़्यादा माल मार्केट से उठा लिया इकट्ठा और फिर बाद में जब आ, मांग उसकी बढ़ती है तो उसको दोगुने भाव पे बेच रहा है। तो चोर बाजारी, काला बाजारी ये सब व्यापारी लोग करते हैं, घटतौली कर रहे हैं, ये सब भी श्वेत वसन अपराध के अंतर्गत आएगा। और पेशेवर व्यक्ति जिनका जैसा पेशा है और राजनीतिज्ञ हैं, जैसे राजनेता तो आजकल खैर भ्रष्टाचार में बहुत ही ज़्यादा संलिप्त हैं, ये तो सर्वविदित बात है। तो ये सब लोग जब कोई अपराध करते हैं, कोई घोटाला करते हैं, तो ये सारी चीज़ें कहलाती हैं श्वेत वसन अपराध के अंतर्गत। बार्न्स और टीटर्स ने श्वेत वसन अपराध को कहा था शंकास्पद आचार नीति वाले व्यापारिक सौदे। ऐसे सौदे, ऐसे व्यापारिक सौदे जिनकी जो एथिक्स हैं उन पे हमें शंका हो सके, ये बार्न्स और टीटर्स ने कहा था, वो कहलाएंगे श्वेत वसन अपराध। टॉफ्ट ने श्वेत वसन अपराध को कानून भंग करने वाले विशेषज्ञ या समूह द्वारा संगठित अपराध माना। या तो मतलब इसको करेंगे कौन, जिनको कानून की बहुत ज़्यादा नॉलेज है, या फिर एक समूह पूरा आ, मिल करके, क्योंकि एक व्यक्ति करेगा तो पकड़ा जाएगा, पूरी आपस में साठ-गांठ होती है ना, छोटे से लेके बड़ा कर्मचारी तक भ्रष्टाचार में संलिप्त होता है, इसीलिए पकड़े नहीं जाते। तो ये पूरा एक या तो गैंग के द्वारा, गैंग मतलब एक पूरा समूह के द्वारा, या फिर जो लोगों को कानून की बहुत ज़्यादा समझ है वो कानून का दुरुपयोग करते हैं कि अपने तरीके से कानून की व्याख्या कर दी, ये फला फला कानून में ये चीज़ लिखी है, ऐसे करके वो लोग अपराध को अंजाम देते हैं। तो ये तो हो गई परिभाषा। अब थोड़ा देखते हैं इसकी विशेषताएं। तो पहली विशेषता है कि जो श्वेत वसन अपराध है ये उच्च सामाजिक आर्थिक वर्ग के व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। ऐसे व्यक्तियों द्वारा किया जाता है जिनकी आर्थिक स्थिति बढ़िया है, जिनके पास पैसा खूब है, समाज में सम्मान भी खूब मिला हुआ है। दूसरी चीज़ है कि व्यवसाय से संबंधित अपराध होता है। अब एक तो इनके पास पैसा बहुत सारा है, व्यवसाय से संबंधित अपराध है, सम्मान भी मिला है, तो लोग इन पे शक नहीं करते। ये लोग अपराध कर भी रहे हैं, अगर कोई प्रूफ आ भी गया तो ये अपनी बातों से ऐसे घुमा देते हैं लोगों को कि लोग इन पे शक नहीं करते। राजनेता लोगों को देखा होगा बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार में लिप्त होते हैं, लेकिन फिर जब उन पे कोई चीज़ आती है तो आपस में मिलजुल करके साठ-गांठ से सुलझा लेते हैं और बाद में जनता को बेवकूफ़ बना देते हैं। तो ये सारी चीज़ें सामर्थ्यवान होने के कारण इनकी प्रतिष्ठा बनी रहती है। मतलब इनके पास पैसा भी है तो पैसे से बहुत सारी चीज़ें वो कर लेते हैं, प्लस समाज में उनकी प्रतिष्ठा है तो इस वजह से भी, तो सामर्थ्यवान है तो इसीलिए इनको कोई कुछ बोलता नहीं। कहते हैं ना कि वो एक दोहा है ना, समर्थ को नहीं दोष गोसाई, मतलब जो सामर्थ्यवान है उसको कोई दोष नहीं देता। तो ये सामर्थ्यवान होते हैं इसीलिए समाज में इनको कोई गलत ठहरा नहीं पाता। लोग सोचते हैं कि ये गलत है लेकिन उनको ठहरा नहीं पाते कि तुम गलत हो, तो उनकी प्रतिष्ठा बनी रहती है। जैसे डॉक्टर लोग हैं, पैसे लेकर के गलत काम करते हैं, ये सारी चीज़ें। ऊंचे पद पर आसीन व्यक्ति से इनकी साठगांठ रहती है। ऐसा नहीं कि वो अकेले करते हैं, पूरा उनका नीचे से लेकर के ऊपर तक पूरा जो एक समूह है वो पूरा भ्रष्टाचार में संलिप्त होता है, पूरी इनकी साठगांठ होती है। चाहे वो किसी भी पेशे में हो, अधिकारी, कर्मचारी, राजनेता, सब उसी में मिलीभगत होती है और फिर वो आपस में मिलकर के एक अपराध करते हैं। तो यहाँ पर एक टर्म आती है क्रोनी कैपिटलिज्म, ठीक है, आ, ये भ्रष्टाचार से ही रिलेटेड आई बात तो मैं आपको समझा देती हूँ। क्रोनी कैपिटलिज्म का मतलब होता है कि जो पूंजीपति लोग हैं, वो जो सत्ता में अधिकारी हैं या जो सत्ता में राजनेता हैं उनसे साठगांठ कर लेते हैं और अपने हित में कानून बनवाते हैं। ऐसे कानून बनवाते हैं जिनसे कि इन पूंजीपतियों को, इन उद्योगपतियों को अधिकाधिक फायदा हो। आजकल ये वर्ड बहुत ज़्यादा चल रहा है, क्रोनी कैपिटलिज्म, तो ये समझना बहुत ज़रूरी था। तो ये चीज़, हाँ, तो हम लोग विशेषताएं देख रहे थे। पांचवी विशेषता, आर्थिक प्रकृति के अपराध होते हैं। ये इनका उद्देश्य होता है ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाना, मतलब पैसा पैसा पैसा, ये जो प्रवृत्ति है ये वाली इसमें ज़्यादा होती है। प्रकार अगर हम देखें कितने प्रकार के होते हैं, तो रिश्वत लेना, आ, किसी को जालसाजी किसी के साथ करना, उसको फंसाना, पद का अपने दुरुपयोग करते हुए कोई गलत कार्य करना, भ्रष्टाचार में संलिप्तता, चोर बाजारी, मुनाफाखोरी, विश्वासघात करना किसी के साथ, किसी के विरुद्ध षड्यंत्र रचना, उच्च पद पर होते हुए किसी को गलत तरीके से फंसाना, गुप्त व्यवहार, ऐसा एक बिहेवियर जो कि कानून के विरुद्ध है लेकिन वो लोग अपने पद पर रहते हुए उसका दुरुपयोग कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें श्वेतवसन अपराध के अंतर्गत आएंगी। कारण क्या है, क्यों श्वेतवसन अपराध होते हैं? तो पहला जो मेन कारण है वो है कि लोग कानून के प्रति जागरूक नहीं है। जब लोगों को कानून के प्रति जागरूकता नहीं, देखो आपने देखा होगा अलग-अलग तरीके के विज्ञापन आते रहते हैं और हम लोग उसमें फंस जाते हैं। रीज़न क्या होता है? क्योंकि हमें पता नहीं है कि हम इन विज्ञापन के विरुद्ध कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं। उपभोक्ता जो एक न्यायालय है वहाँ पर हम लोग उसकी शिकायत कर सकते हैं, हमें पता ही नहीं है। और हमें बहुत सारे अधिकार हैं, संवैधानिक अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं है। तो फिर चाहे वो पुलिस वाले हों, चाहे कानून से संबंधित कोई व्यक्ति हो, चाहे कोई और डॉक्टर हो, चाहे कोई टीचर हो, चाहे कोई भी हो, और वो लोग फिर हमारा शोषण करते हैं। क्योंकि हमें जब अपने अधिकारों के प्रति पता नहीं है, हमें कानूनों के बारे में जानकारी नहीं है, तो जब जानकारी नहीं है तो वो हमारा शोषण करेंगे। ये चीज़ें। दूसरी चीज़ है, एक तो अगर पता भी है तो कानून इतने पर्याप्त नहीं है कि इनको रोका जा सके। भ्रष्टाचार के विरुद्ध अगर देखा जाए तो जो कानून है वो इतने पर्याप्त नहीं है कि भ्रष्टाचार को रोका जा सके। तीसरा रीज़न है कि आकर्षक और भ्रामक विज्ञापन। जो विज्ञापन होता है वो भ्रमपूर्ण तरीके से दिखाया जाता है कि आपको इसमें ये चीज़ है, इसमें ये चीज़ है, बाद में पता चलता है कि हम ठगे गए। तो बहुत ही आकर्षक और विज्ञापन जो होता है भ्रामक होता है। जैसे किसी क्रीम का एडवर्टीजमेंट ले लो, ये क्रीम लगाने के बाद सात दिन में हो जाएंगी आपकी जो स्किन है ऐसी हो जाएगी वैसी हो जाएगी, बाद में पता चलता है कैसी भी नहीं हुई। तो ये चीज़ें होती हैं। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, यहाँ पर मैंने ये एक एग्जाम्पल दिया। तो और चौथा कारण है क्षतिग्रस्त व्यक्तियों की निष्क्रियता। सपोज कि आपके साथ में कोई आ, किसी ने जालसाजी करी, किसी ने आपसे रिश्वत ली, आपने दे भी दी, फिर आप क्या करो, अरे ठीक है अब इसी में रह रहे हैं तंत्र में, इसके विरुद्ध क्या आवाज़ उठाएं, ठीक है चलो तो ये जो चलो वाली बात है, चलो चलने दो, इतना चलता है, ये वाली जो निष्क्रियता है कि हम कुछ करना नहीं चाह रहे हैं, ये चीज़ इस चीज़ को बढ़ावा देती है। पांचवी बात है कि भौतिकतावादी मनोवृत्ति हमारे अंदर बहुत ज़्यादा समा गई है। पैसा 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 ही सब कुछ है, जिसके पास जितना पैसा है वो उतना ही सुखी है। ये चीज़, ये जो फीलिंग है, ये कहीं ना कहीं अपराध के लिए उत्तरदायी है, श्वेतवसन अपराध के लिए। छठा कारण है दोषपूर्ण कानून व्यवस्था। सपोज कि किसी ने करना चाहा इनके विरुद्ध कुछ, अधिकारों के प्रति वो जागरूक है, वो करने गया न्यायालय में, न्याय व्यवस्था इतनी दोषपूर्ण है कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वाला जो डायलॉग है वो सच हो जाता है। मतलब उसको इतनी लेट में न्याय मिलता है तो व्यक्ति जाना ही नहीं चाहता, सोचता है कौन इसके चक्कर में पड़े, चलो छोड़ो हटाओ, ये बात होती है। तो दोषपूर्ण कानून व्यवस्था है, उसको सही तरीके से अप्लाई नहीं किया जा सकता, इसीलिए लोग उसके विरुद्ध एक्शन लेने से डरते हैं या नहीं लेना चाहते, इच्छा नहीं होती उनकी। तो ये हो गया श्वेतवसन अपराध। श्वेतवसन अपराध की जो अवधारणा है इसकी आलोचना भी हुई है। टॉफ्ट एक सिद्धांतकार थे जिन्होंने श्वेतवसन अपराध की अवधारणा की आलोचना की है। टॉफ्ट ने कहा कि अगर हम कह रहे हैं कि उच्च परिस्थिति जिनके पास है वो लोग अपराध कर रहे हैं तो वो श्वेतवसन अपराध है, तो क्या जो गरीब लोग कर रहे हैं उनको हम वसनहीन कहेंगे? क्योंकि वो तो ऐसे ही कपड़े नहीं पहनते हैं। अब जो सफ़ेद कपड़े पहन रहा है, मतलब <laughs> सफ़ेद पोश है, तो उसको हम श्वेतवसन कहेंगे। तो क्या जो गरीब हैं, जो कि झोपड़ियों में रह रहे हैं, उनको हम वसन विहीन अपराध कहेंगे? ये आलोचना में इन्होंने कहा था। क्वीन ने श्वेतवसन अपराध की जगह पे इसको कहा था कि ये शब्द सही नहीं है, इसकी जगह पे व्यवसायिक अपराध शब्द का प्रयोग होना चाहिए। जे हॉल ने इसको सामाजिक वैधानिक अपराध की संज्ञा दी थी।